Welcome to SARASWATI CLASSES। आज हम बात करेंगे एक जीके के टॉपिक जिस पे प्रमुख योजनाएँ या मोदी जी की जो चलाई गई स्कीम्स हैं, जब से मोदी जी आए हैं उनके द्वारा चलाई गई जितनी भी स्कीम्स हैं उनको आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। टिल द 2018 तक जितनी भी स्कीम्स आई हैं उनको एक एक वीडियो के द्वारा पढ़ेंगे। अब कुछ स्कीम्स हैं जो 2014 से स्टार्ट हुई थी, 2016 तक चली हैं। पहले उन स्कीम्स को पढ़ते हैं, उसके बाद उन स्कीम्स को पढ़ेंगे जो करंट में चल रही हैं, इस बजट में पास हुई हैं। तो आइए देखते हैं पहली योजना जो मोदी जी के द्वारा स्टार्ट करी जब से मोदी जी आए थे गवर्नमेंट में। पहली स्कीम है जन धन योजना या जन धन स्कीम्स। ये चलाई गई थी स्टूडेंट 28 अगस्त 2014 को। कब चलाई गई थी? 28 अगस्त 2014 को जन धन योजना। कौन सी? जन धन योजना। इसका एक उद्देश्य था। क्या उद्देश्य था स्टूडेंट? सबको पता है कि मोदी जी ने इनका मैक्सिमम पीपल जो भारत में रह रहे हैं उनको बैंक में ऐड करना, उनका अकाउंट बैंक में ओपन करवाना, मैक्सिमम पीपल को बैंक से ऐड करवाना जन धन योजना का मेन पर्पज था, जो 28 अगस्त 2014 को स्टार्ट की गई थी। इसी दिन एक और योजना स्टार्ट की गई थी, skill development, skill India mission, skill India mission या कौशल भारत मिशन, ये, ये भी कह सकते हैं। इस, ये भी 28 अगस्त 2014 को स्टार्ट की गई थी। इसका मेन पर्पज क्या था कि यूथ में स्किल डेवलपमेंट करना, क्या जवानों में या युवाओं में कौशल का विकास करना इस स्कीम्स का पर्पज था। क्या था इस स्कीम का? यूथ में स्किल डेवलपमेंट करना या कौशल का विकास करना इस स्कीम्स का उद्देश्य था। आगे आती है third, make in India. Make in India ये भी एक स्कीम थी जो काफ़ी मतलब चर्चा में रही थी। Make in India Modi ji ने चलाई थी। ये 28 सितंबर 2014 को स्टार्ट की गई थी। इसका उद्देश्य क्या था? देश में विनिर्माण क्षेत्र को बढ़ावा देना या बढ़ाना, कि कोई चीज़ ज़्यादातर कोई भी चीज़ है जो अपने बाहर से एक्सपोर्ट करते हैं, बाहर से मंगवाते हैं या कुछ भी अपने बाहर से मंगवा रहे हैं, उसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने देश में बनवाना, उसकी लागत को बढ़ाना, बल्कि जो अपने बाहर से मंगा रहे हैं उस चीज़ को कम करना, इसका निर्माण था। देश में विनिर्माण, विनिर्माण क्षेत्र को बढ़ाना, हर चीज़ जो अपने पॉसिबल है उसको देश में उसका निर्माण कराना, इस मेक इन इंडिया स्कीम्स का पर्पस था। उसके बाद आते हैं स्वच्छ भारत मिशन। कौन सी? स्वच्छ भारत मिशन। ये 2 अक्टूबर 2014 को चलाई गई थी, गांधी जयंती के दिन दो हज़ार, दो अक्टूबर 2014 को। इसका क्या था कि देश को 2 अक्टूबर 2019 तक स्वच्छ भारत बनाना, स्वच्छ भारत बनाना। आजकल ये हर सिटी में आपने देखा होगा कि मोदी जी ने कुछ ऐसे व्हीकल स्टार्ट कर रखे हैं जिसपे अपने जो कूड़ा करकट उन व्हीकलों में डालते हैं, वो क्या स्वच्छ भारत मिशन का एक मतलब उद्देश्य है। 2019 तक, 2 अक्टूबर 2019 तक भारत को स्वच्छ भारत बनाना, ये इसका मेन पर्पस था।
उसके बाद नेक्स्ट योजना कौन सी है? कहता है कि सांसद आदर्श गाँव योजना, ये 11 अक्टूबर 2014 को स्टार्ट की गई थी। ये भी काफ़ी पॉपुलर रही थी 11 अक्टूबर 2014 को, कि जितने भी एमपी हैं वो एक ना कोई ना कोई छोटा गाँव अडॉप्ट करेंगे और उस गाँव को बेहतर मतलब डेवलपमेंट करेंगे। आपने देखा होगा कि सचिन तेंदुलकर ने अभी एक और गाँव लिया, एक से पहले एक मुंबई का गाँव लिया था जिसको उन्होंने डेवलप किया है। तो इसी प्रकार प्रत्येक सांसद, राज्यसभा के सांसद है सचिन तेंदुलकर, उसी प्रकार प्रत्येक सांसद के द्वारा एक एक गाँव को मतलब अडॉप्ट किया गया था, फिर उसका डेवलपमेंट किया गया था। ये था सांसद आदर्श गाँव योजना का पर्पस। उसके बाद है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ये चलाई गई थी 22 जनवरी 2015 को चलाई गई थी। I think ये हरियाणा में इसका आरंभ हुआ था, हरियाणा से इसका आरंभ हुआ था। इस योजना का मेन उद्देश्य क्या है कि लड़कियों को मतलब स्टडी करवा कर उन्हें आत्मनिर्भर बनाना, या तो आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाना या सामाजिक रूप दोनों से आत्मनिर्भर बनाना इस योजना का उद्देश्य था। किस योजना का? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का मेन उद्देश्य था, जो 22 जनवरी 2015 को स्टार्ट की गई थी। उसके बाद है उजला योजना, जो 1 मई 2015 को स्टार्ट की गई थी। 1 मई 2015 को स्टार्ट की गई थी। आपने देखा होगा कि पोस्ट ऑफिस हुए, आजकल तो पोस्ट ऑफिस, उससे पहले पावर हाउस में या ई मित्राज पर कम रेट पर, मतलब किफ़ायती मूल्यों पर आपको एलईडी मिलती थी, मतलब मिलती थी, जिसका मेन पर्पस था कि जो बिजली की खपत ज़्यादा हो रही है उसको कम करना और लोगों को एलईडी उपलब्ध करना, एलईडी लाइट उपलब्ध कराना जो कम मूल्य पर मतलब वितरण की जा रही थी। या तो पावर हाउस में मिलती थी या अपने को ई मित्राज मिलती थी। आज अप, आजकल अपने को पोस्ट ऑफिस में भी ये मिलने को दिखने को मिल रही है। उजला योजना जिसका मेन जो स्टार्ट की गई थी 1 मई 2015 को, जिसका मेन पर्पस था एलईडी बल्बों को कम मूल्य पर उपलब्ध कराना, जिससे बिजली की खपत कम हो सके। उसके बाद है अटल पेंशन योजना। अटल पेंशन योजना ये 9 मई 2015 को स्टार्ट की गई थी। ये स्टार्ट की गई थी कलकत्ता, जो कि पश्चिम बंगाल में की गई थी। और ये थी 60 वर्ष के बाद जो पेंशन होगी, जो 60 वर्ष के बाद पेंशन होगी, 60 वर्ष आयु क्रॉस करने के बाद जो पेंशन होगी वो हज़ार से पाँच हज़ार रुपये के मध्य प्राप्त होगी। हज़ार से पाँच हज़ार रुपये के मध्य प्राप्त होगी। इस अटल पेंशन योजना का मेन पर्पस था जो 9 मई 2015 को स्टार्ट की गई थी। इसी दिन दो योजनाएँ और स्टार्ट की गई थी। किस दिन? 9 मई 2015 को। एक तो अटल पेंशन योजना, दो और योजनाएँ कौन कौन सी हैं? एक प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। ये दोनों 9 मई 2015 को स्टार्ट की गई थी। और अटल पेंशन योजना ये तीनों एक ही दिन स्टार्ट की गई थी। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना क्या का उद्देश्य क्या था? जो 18 वर्ष से लेकर पचास वर्ष के मध्य हैं, वो दो लाख का गवर्नमेंट बीमा करती थी कि उनको दुर्घटना होने पर दो लाख का जीवन बीमा मिलेगा। और इसकी जो सालाना किस्त थी स्टूडेंट, वो तीन सौ तीस रुपये थी। कितनी? तीन सौ तीस रुपये अपने को जमा करानी पड़ती थी। ये अपने को इस बीमा का लाभ अपने को या तो अपने एलआईसी से ले सकते थे या अपने जो एक निजी कंपनी है बजाज, उससे भी ले सकते थे। ये तो गवर्नमेंट होगी, ये निजी क्षेत्र की कंपनी है, इससे ले सकते थे। दो लाख रुपए का अपने को दुर्घटना बीमा मिलेगा और तीन सौ तीस रुपये अपने को बीमा की किस्त चुकानी पड़ती थी, जो अपने को एनुअल होती थी, जो सालाना होती थी। उसके बाद ही प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, जो इसी दिन स्टार्ट की गई थी, जिस दिन अटल पेंशन योजना और जीवन ज्योति बीमा स्टार्ट की गई थी। इसकी जो एज फैक्टर था वो 18 से लेकर 70 वर्ष के लोगों के लिए थी। ये एक सिंपल बीमा था। इसके अंदर भी, भी बीमा दुर्घटना व्यक्ति को दो लाख रुपए का बीमा मिलेगा और इसकी सालाना कीमत तो तीन सौ तीस रुपये से जमा करानी थी। इसकी बारह रुपये प्रतिवर्ष या सालाना या एनुअल अपने को बैंक में जमा करवानी होती थी। या तो दो लाख रुपए अपने को क्या मिलेंगे बीमा दुर्घटना पर, या आंशिक कोई दुर्घटना हो जाती है तो उसके लिए अपने को एक लाख मिलेंगे। व्यक्ति मरा ना हो लेकिन उसके आंशिक दुर्घटना हुई हो, काफ़ी चोटें चोटें लगी हों, तो उसको एक लाख रुपए मिलेंगे इस योजना के तहत। उसके बाद है डिजिटल इंडिया मिशन, ये भी काफ़ी चला था, बहुत चला था डिजिटल इंडिया मिशन। तो डिजिटल इंडिया मिशन ये चली थी 2 जुलाई 2015 को, 2 जुलाई 2015 को। कब चली थी स्टूडेंट? 2 जुलाई 2015 को। इसका मेन पर्पस क्या था? इसका मेन पर्पस था कि जितने भी गवर्नमेंट सर्विसेज हैं, जितने भी सरकारी सेवाएँ हैं, उनको, जितनी भी गवर्नमेंट सर्विसेज हैं उनको मतलब आधुनिक तरीके से या इलेक्ट्रॉनिक वे से लोगों को मुहैया करवाना, जनता तक पहुंचाना। बहुत मतलब पारंपरिक, मतलब जो पहले ट्रेडिशनल चल रहा था उसको तोड़कर कंप्यूटर के तरीके से, मतलब कंप्यूटर के द्वारा उनको बहुत जल्दी वो चीज़ें उपलब्ध कराना, गवर्नमेंट सर्विसेज को या सरकारी सेवाओं को इलेक्ट्रॉनिक वे से जनता तक पहुंचाना, ये इस डिजिटल इंडिया मिशन योजना का उद्देश्य था। उसके बाद ये उदय योजना, उदय योजना ये थी 5 नवंबर 2015 को चलाई गई थी स्टूडेंट, 5 नवंबर 2015 को। ये था कि जितनी भी सार्वजनिक क्षेत्र की बिजली कंपनियां हैं या वितरण कंपनियां हैं, उन कंपनियों को घाटे से उभारने के लिए कि जितनी भी कंपनियां लॉस में चल रही हैं, सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियां या बिजली कंपनियां जो घाटे में चल रही हैं, उनको मतलब उबारने के लिए, उस घाटे से बाहर निकालने के लिए उदय योजना चलाई गई थी, जो 5 नवंबर 2015 को स्टार्ट की गई थी। उसके बाद ये स्टार्टअप इंडिया योजना, कौन सी? स्टार्टअप इंडिया योजना, ये भी अच्छी योजना थी, स्टार्टअप इंडिया योजना और स्टैंड, स्टैंड अप इंडिया योजना, ये एक, एक साथ चली थी एक ही साल में। तो ये कौन सी स्टार्टअप इंडिया योजना, ये 16 जनवरी 2016 को स्टार्ट की गई थी, 16 जनवरी 2016 को। इसका उद्देश्य क्या था? नए उद्योगों को बढ़ावा देना या नए उद्यमों को बढ़ावा देना या उन्हें आगे बढ़ाना, इस योजना का मेन पर्पस था, स्टार्टअप इंडिया योजना का मेन पर्पस था। उसके बाद ये stand up India, stand up India, ये तो स्टार्टअप इंडिया, ये स्टैंड अप इंडिया, ये 5 अप्रैल 2000 स्टार्ट को की थी। ये भी काफ़ी अच्छी योजना थी। ये स्टार्ट की गई थी यूपी के नोएडा से स्टार्ट की गई थी। यूपी में जो नोएडा, उत्तर प्रदेश के नोएडा से स्टार्ट की गई थी। इसका जो मेन पर्पस था वो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइबल जनजाति हैं और औरतों के लिए, या तो एस सी एस टी मतलब शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब या वुमेन जो अपना उद्योग स्थापित करना चाहती है, जो अपनी कंपनियाँ नई स्टार्ट करनी चाहती हैं, उनको 10 लाख से 1 करोड़ तक का गवर्नमेंट लोन मुहैया करवाती थी कि वो अपनी नई कंपनियाँ, नए उद्योग विकसित कर सकें start stand stand up India के तहत। ओनली किसके लिए? शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइबल के लिए या वुमेन के लिए। उसके बाद प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो इसका मेन उद्देश्य था, ये एक मई 2016 को स्टार्ट की गई थी। एक मई 2016 को स्टार्ट की गई थी। इसका उद्देश्य था कि जो गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रहे हैं उनको रियायती मूल्यों पर, कम मूल्यों पर एलपीजी कनेक्शन देना, ताकि जो वो चूल्हा चौका चला रहे हैं उनसे उसको निवारण मिल सके। बहुत कम रियायती मूल्यों पर एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध कराना, ये किसका उद्देश्य था? प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का मेन मकसद था। इसके बाद अपने करेंगे 2017 और 2018 की जितनी भी योजनाएं हैं जो मोदी जी ने चलाई हैं, जो डी ट्रिपल एस बी या रेलवे के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा।